Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल ग्रेजुएशन फिजिक्स के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ ही साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्जाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक वीडियो देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे BSc 6 sem atomic and molecular spectroscopy unit 4 के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है raman effect, जो कि मैक्सिमम 8 मार्क्स में और मिनिमम 6 मार्क्स की कैटेगरी में ही पूछा जाता है। देखिए स्टूडेंट, जो raman effect टॉपिक है उसको हम 3 पार्ट्स में स्टडी करेंगे। आज के इस वीडियो में हम सिर्फ डिस्कस करेंगे raman effect की इंट्रोडक्शन, मींस raman effect क्या होता है, raman spectrum की बात करेंगे और raman spectrum में क्या क्या हमें देखने को मिलता है, सिर्फ उसी की आज हम बात करेंगे। सेकंड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे classical explanation of Raman effect और थर्ड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे क्वांटम एक्सप्लेनेशन या फिर quantum theory of Raman effect. तो स्टूडेंट्स, 3 पार्ट में ये वीडियो बनाया जाएगा। आज हम सिर्फ पार्ट 1 बनाने जा रहे हैं, जिसमें हम सिर्फ raman effect के इंट्रोडक्शन के बारे में ही पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, raman effect को डिस्कवर किया था 1928 में एक Indian physicist sir cv Raman ने, जिनके लिए उनको 1930 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज भी दिया गया था। देखिए स्टूडेंट्स, 1928 में सर cv raman ने क्या ऑब्जर्व किया था? उन्होंने ये ऑब्जर्व किया था, जब भी हम किसी मोनोक्रोमैटिक लाइट को किसी ऑर्गेनिक लिक्विड जैसे कि बेंजीन या टोलुइन में से पास करवाते हैं, तो जो लाइट है वो बेंजीन या टोलुइन के मॉलिक्यूल्स के द्वारा स्कैटर्ड हो जाती है। तो स्टूडेंट्स, जो स्कैटर्ड लाइट होती है उसके अंदर हमारे पास 3 प्रकार के कंपोनेंट्स होते हैं। एक कंपोनेंट ऑफ लाइट वो होता है जिसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर थी, जिसको हम रेली लाइन बोलते हैं या रेली लाइट बोलते हैं। और दूसरा जो हमें कंपोनेंट मिलता है लाइट का, वो हमें ये मिलता है जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होती है, जिनको हम एंटी स्टॉक्स लाइंस बोलते हैं या फिर एंटी स्टॉक्स स्कैटर्ड लाइट्स भी उसको बोला जाता है। और जो तीसरा कंपोनेंट था और उसकी जो फ्रीक्वेंसी थी वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम थी और उसको बोला जाता है स्टॉक्स लाइन या फिर स्टॉक्स स्कैटर्ड लाइन। आइए एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि आखिरकार raman effect है क्या। तो स्टूडेंट्स, raman effect में हम क्या करते हैं, मोनोक्रोमैटिक लाइट जिसकी फ्रीक्वेंसी न्यू नोड है उसको हम किसी ऑर्गेनिक लिक्विड जैसे कि बेंजीन या टोलुइन के ऊपर फॉल करवाते हैं। ये हमने उस बेंजीन या टोलुइन का एक मॉलिक्यूल लिया है। जैसे ही लाइट, मोनोक्रोमैटिक लाइट जिसकी फ्रीक्वेंसी न्यू नोड है, इस मॉलिक्यूल के ऊपर फॉल करेगी तो लाइट जो है वो स्कैटर्ड हो जाएगी। तो स्कैटर्ड लाइट में हमें 3 कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे। ये पहला कंपोनेंट है बीच वाला, जिस कंपोनेंट की फ्रीक्वेंसी जो होगी, स्कैटर्ड लाइट की फ्रीक्वेंसी को मैं न्यू डैश से डिनोट कर देता हूं। इसकी फ्रीक्वेंसी भी न्यू डैश है, इसकी फ्रीक्वेंसी भी न्यू डैश है। तो इस कंपोनेंट की फ्रीक्वेंसी जो होगी वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी और इसको हम बोलते हैं रेली स्कैटरिंग।
Rayleigh scattering. जब आपकी स्कैटर्ड लाइट की फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है तो इस प्रकार की स्कैटरिंग को बोला जाता है रेली स्कैटरिंग। तो स्टूडेंट्स, जब आपकी एक कंपोनेंट ऐसा होगा जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होगी, मान लीजिए इसकी ये जो न्यू डैश है इस कंपोनेंट की फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी न्यू not से ज्यादा है, तो इसको हम बोलते हैं raman scattering, raman scattering. और इस कंपोनेंट की जो फ्रीक्वेंसी होगी उसकी फ्रीक्वेंसी जो होगी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम होगी, इसको भी हम raman scattering बोलते हैं। मतलब raman scattering क्या है? मींस लाइट का स्कैटर्ड हो जाना विद चेंज इन फ्रीक्वेंसी, इस फिनोमेना को बोला जाता है raman scattering. वो फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा भी हो सकती है, वो फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम भी हो सकती है। तो स्टूडेंट्स, इसी स्कैटरिंग ऑफ लाइट को जब लाइट की फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज हो जाती है after passing through a organic liquid, तो उस फिनोमेना को हम बोलते हैं raman scattering या फिर raman effect. तो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं कि अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि what is Raman effect, तो आप स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन में क्या लिख के आएंगे। देखिए स्टूडेंट, ये जो क्वेश्चन है आपको 6 या 8 मार्क्स की कैटेगरी में ही पूछा जाएगा। 6 मार्क्स की कैटेगरी में ये क्वेश्चन कैसे आ सकता है आपको? What is Raman effect and explain classical explanation of Raman effect. पहला टाइप का 6 मार्क्स का क्वेश्चन ये बन सकता है। दूसरे टाइप का जो 6 मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है वो ये है कि what is Raman effect and explain quantum theory of Raman effect, ये भी एक प्रकार का 6 मार्क्स का क्वेश्चन है। जो 8 मार्क्स का क्वेश्चन होगा वो कैसे बनेगा? वो बनेगा what is Raman effect and explain classical and quantum theory of Raman effect. उसमें आपको raman effect की दोनों थ्योरी जो है वो लिखनी पड़ेंगी। तो स्टूडेंट्स, हम आज raman effect के इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखेंगे सिर्फ उसी के बारे में पढ़ेंगे। जो उसकी दोनों थ्योरीज हैं क्लासिकल एंड क्वांटम थ्योरीज, वो आने वाले सेक्शंस में हम आने वाले वीडियोस के अंदर हम उसको देखेंगे। आज हम सिर्फ बात करेंगे raman effect के इंट्रोडक्शन की। आइए देखते हैं कि raman effect वाला क्वेश्चन आपको चाहे 6 मार्क्स का है चाहे 8 मार्क्स का है, तो आप इंट्रोडक्शन में थ्योरी में क्या लिख के आएंगे, आइए वो देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपको बताऊंगा कि आप raman effect के इंट्रोडक्शन में क्या लिख के आएंगे। आइए देखते हैं। In 1928, Sir C.V. Raman, while studying the scattering of light by liquids, found that when a beam of monochromatic light was passed through organic liquids such as benzene, toluene, etc., the scattered light contained other frequencies in addition to that of incident light. तो 1928 में सर cv raman ने ये डिस्कवर किया कि जब भी किसी मोनोक्रोमैटिक लाइट बीम को किसी ऑर्गेनिक लिक्विड में से पास करवाया जाता है, जैसे कि बेंजीन या टोलिन, तो जो लाइट है वो उस ऑर्गेनिक लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के द्वारा स्कैटर्ड हो जाती है और जो स्कैटर्ड लाइट हो जाती है, मींस लाइट बिखर जाती है, उस स्कैटर्ड लाइट के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट पाए जाते हैं, उस स्कैटर्ड लाइट के अंदर वो कंपोनेंट भी पाया जाता है जिसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है, जिसको हम रेली स्कैटरिंग बोलते हैं। और साथ ही साथ वो कंपोनेंट भी पाए जाते हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी या तो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होगी या फिर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम होगी। तो स्टूडेंट्स, इसी लाइट का स्कैटर हो जाना और विद चेंज इन फ्रीक्वेंसी, इसी स्कैटरिंग को बोला जाता है raman scattering. तो अब डेफिनेशन आ रही है raman scattering की। Such a scattering is called Raman scattering. तो raman scattering की डेफिनेशन क्या है? The scattering of light from molecules with change in frequency is called Raman effect. तो लाइट का स्कैटर्ड हो जाना मॉलिक्यूल्स के द्वारा फ्रीक्वेंसी में चेंज आने के साथ, उसको बोला जाता है raman effect. raman effect के अंदर फ्रीक्वेंसी में चेंज आएगा ही आएगा। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर हमने जो लाइट इंसिडेंट की है उसका कलर है। तो स्टूडेंट, जो हमने लाइट इंसिडेंट की है किसी raman सैंपल के ऊपर, Raman sample can be any organic liquid like benzene या टोलिन, उसके मॉलिक्यूल से जब वो लाइट स्कैटर्ड होगी तो आपको तीन प्रकार की स्कैटर्ड लाइट जो है वो देखने को मिलेगी। एक लाइट वो होगी जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो स्कैटर्ड लाइट है सबसे पहले वाली, उसका कलर भी ग्रीन है, मीन्स उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर है क्योंकि दोनों का कलर ग्रीन है। और एक आपको वॉयलेट कलर की स्कैटर्ड लाइट देखने को मिल रही है। वॉयलेट कलर की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होती है। तो मींस जो वॉयलेट कलर की स्कैटर्ड लाइट है उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ग्रीन कलर की इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है और उसको हम बोलते हैं एंटी स्टोक raman scattering. और तीसरी जो आपको स्कैटर्ड लाइट देखने को मिल रही है वो रेड कलर की देखने को मिल रही है और रेड कलर की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से कम होती है। मीन्स इस केस में रेड कलर वाली स्कैटरिंग के केस में जो हमारी स्कैटर्ड लाइट है उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो कम हो गई है as compare to the frequency of incident green colour light. तो यहाँ पर जो स्कैटरिंग देखने को मिलेगी रेड कलर वाली स्कैटरिंग, उसको हम बोलते हैं, जिसमें फ्रीक्वेंसी कम हो रही है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से, उसको हम बोलते हैं स्टॉक्स raman scattering. तो स्टूडेंट्स, स्कैटरिंग हो जाना लाइट का, मोनोक्रोमैटिक लाइट का, साथ में फ्रीक्वेंसी का भी चेंज हो जाना, इसको हम बोलते हैं raman effect. तो स्टूडेंट्स, इतना लिखने के बाद आप एग्जाम में और क्या लिख के आएंगे raman effect के इंट्रोडक्शन में, वो देखेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स, लास्ट सेक्शन में हमने देखा कि जब हम किसी मोनोक्रोमैटिक लाइट को मॉलिक्यूल के ऊपर फॉल करवाते हैं तो लाइट जो है वो चेंज इन फ्रीक्वेंसी के साथ स्कैटर्ड हो जाती है और स्कैटर्ड लाइट की फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है as compare to frequency of incident light, जिसको हम raman scattering बोलते हैं। अगर हम स्कैटर्ड लाइट को किसी डिटेक्टर की हेल्प से डिटेक्ट करें और इसका स्पेक्ट्रम देखें तो स्पेक्ट्रम जो है वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। स्पेक्ट्रम के अंदर आपको एक लाइन ऐसी दिखाई देगी जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी, जिसको हम रेली लाइन बोलते हैं। जो हमने पिछले केस में एग्जांपल डिस्कस किया था जब हमने ग्रीन कलर की लाइट raman सैंपल के ऊपर फॉल करवाई थी, तो यहाँ पर आपको ग्रीन कलर की लाइन जो है वो दिखाई दे रही है जिसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर है और उस लाइन को हम बोलते हैं रेली लाइन। और रेली लाइन के दोनों तरफ भी आपको कुछ लाइंस नजर आ रही हैं। रेली लाइन के उस तरफ आपको वायलेट कलर की लाइंस नजर आ रही हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है। वायलेट कलर की फ्रीक्वेंसी जो है वो ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होती है। और ऐसी लाइंस, ऐसी स्कैटर्ड लाइंस जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा हो उनको हम बोलते हैं एंटी स्टॉक्स लाइंस, और जिनकी फ्रीक्वेंसी जो है इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम हो उसको हम बोलते हैं स्टॉक्स लाइंस। स्टॉक्स लाइन जो है आपको रेड कलर में यहाँ पर दिखाई दे रही है। रेड कलर की फ्रीक्वेंसी जो है वो ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से कम होती है। तो स्टॉक्स लाइंस वो होंगी जिनकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम होगी, और जो एंटी स्टॉक्स लाइंस वो होंगी जिनकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होंगी। और ये जो लाइंस हैं रेली लाइन के दोनों तरफ देखने को मिलती हैं, और जो स्टॉक्स लाइंस की इंटेंसिटी होती है वो एंटी स्टॉक्स लाइन की इंटेंसिटी से ज्यादा होती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो स्टॉक्स लाइन की पीक्स हैं वो काफी ऊपर हैं as compare to anti Stokes lines की पीक्स, मींस स्टॉक्स लाइंस की इंटेंसिटी ज्यादा होगी। और साथ साथ आप ये भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जो स्टॉक्स लाइंस का नंबर है वो एंटी स्टॉक लाइन से ज्यादा है। तो स्टूडेंट्स, तीन प्रकार की जो लाइंस है वो हमें raman spectrum के अंदर देखने को मिलती हैं। एक होती है रेली लाइन जिसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी, एक होगी एंटी स्टॉक्स लाइन जिनकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होगी, और तीसरी होगी स्टॉक्स लाइन जिनकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम होगी। तो स्टूडेंट्स, अब यही कुछ आप इसे एक्सप्लेन करेंगे बाकी बची हुई थ्योरी में। आइए देखते हैं बाकी बची हुई थ्योरी में आप क्या लिख के आएंगे। Raman observed that the spectrum of scattered light contains a line of same frequency as that of incident light, which is called Rayleigh line. Raman ने ये देखा कि जब हम scattered light का स्पेक्ट्रम देखते हैं तो उस स्पेक्ट्रम के अंदर हमें एक लाइन ऐसी मिलती है जिसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है, उसे हम रेली लाइन बोलते हैं। यहाँ पर जो ग्रीन कलर की लाइन है वो यहाँ पर रेली लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर है, क्योंकि हमने पिछले केस में, पिछले एग्जाम्पल में ग्रीन कलर की लाइट ही फॉल की थी raman सैंपल के ऊपर। And weak lines on each side of Rayleigh line, और रेली लाइन के दोनों तरफ आपको कुछ वीक लाइंस देखने को मिलते हैं। रेली लाइन की इंटेंसिटी ज्यादा है और रेली लाइन की तरफ, रेली लाइन के दोनों तरफ आप जो लाइंस देख रहे हैं उनकी इंटेंसिटी रेली लाइन की इंटेंसिटी से कम है, इसलिए उनको वीक लाइंस बोल रहे हैं। तो रेली लाइन बीच में होगी और जो कुछ वीक लाइंस जो है रेली लाइन के आसपास आपको दिखाई देंगी, इधर भी और उधर भी, लेफ्ट साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी। The lines on the low frequency side are called Stokes lines, जिन लाइंस की फ्रीक्वेंसी रेली लाइन की फ्रीक्वेंसी से कम होगी उनको हम बोलेंगे स्टॉक्स लाइंस। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं रेड कलर की जो लाइंस हैं वो स्टॉक्स लाइंस हैं, जिनकी frequency Rayleigh line means green colour की लाइन से कम है। The lines on the high frequency side are called anti Stokes lines, और जिनकी फ्रीक्वेंसी रेली लाइन की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होगी उनको हम बोलेंगे एंटी स्टॉक्स लाइन, जो यहाँ पर स्पेक्ट्रम में वॉयलेट कलर से यहाँ पर रिप्रेजेंट की गई हैं। The Stokes lines are more intense than anti Stokes lines. जो हमारी स्टॉक्स लाइन की इंटेंसिटी है वो एंटी स्टॉक लाइंस की इंटेंसिटी से ज़्यादा होगी। स्टॉक्स लाइंस वाले पीक्स ज़्यादा बड़ी हैं as compare to anti Stokes lines वाली पीक्स। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं आगे रमन शिफ्ट क्या होती है। तो स्टूडेंट्स मान लीजिए हमारे पास इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी न्यू not है और स्कैटर्ड लाइट की फ्रीक्वेंसी न्यू डैश है। इन दोनों को जो डिफरेंस होगा हमारे पास इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी माइनस स्कैटर्ड लाइट की फ्रीक्वेंसी, ये जो आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा इसी को हम बोलते हैं रमन शिफ्ट। आइए देखते हैं आगे क्या लिख के आएंगे। Let nu naught is the frequency of incident radiation and nu dash is frequency of scattered radiation, then Raman shift delta nu is given by. तो न्यू डैश जो है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी है, न्यू डैश जो है वो फ्रीक्वेंसी है स्कैटर्ड रेडिएशन की। तो रमन शिफ्ट डेल्टा न्यू क्या होता है, delta nu is equal to frequency of incident radiation minus frequency of scattered radiation. तो ये आ गया हमारे पास डेल्टा न्यू की value nu naught minus nu dash. अब हम नेक्स्ट सेक्शन में देखेंगे, थोड़ा सा पार्ट बचा है इसकी थ्योरी का, उसमें हम देखेंगे कि स्टॉक्स लाइंस के लिए डेल्टा न्यू की वैल्यू क्या होगी, उसका साइन क्या रहेगा, और एंटी स्टॉक्स लाइंस के लिए डेल्टा न्यू का साइन क्या रहेगा, ये सब कुछ देखेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स लास्ट सेक्शन में हमने रमन शिफ्ट का एक्सप्रेशन फाइंड किया था और रमन शिफ्ट को हम डिनोट करते हैं डेल्टा न्यू से, जो कि इक्वल टू था nu naught minus nu dash के। न्यू not यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है इंसिडेंट रेडिएशन की और न्यू डैश फ्रीक्वेंसी है स्कैटर्ड रेडिएशन की, और इन दोनों के डिफरेंस को हम रमन शिफ्ट डेल्टा न्यू बोलते हैं। तो स्टूडेंट जब आपका न्यू डैश न्यू not से कम होगा, when nu dash is less than nu naught then delta nu is equal to negative, Raman spectrum is said to be consisting of Stokes lines. जब आपकी स्कैटर्ड रेडिएशन की frequency nu dash incident radiation की फ्रीक्वेंसी न्यू डैश से कम होगी, न्यू not से कम होगी, तो उस केस में डेल्टा न्यू जो है वो नेगेटिव हो जाएगा और उस जब आपको रमन स्पेक्ट्रम के अंदर सिर्फ स्टॉक्स लाइंस नजर आएंगी और ये है आपकी स्टॉक्स लाइंस, जब आपकी न्यू डैश जो है वो न्यू not से कम है तो डेल्टा न्यू आपको नेगेटिव होगा। तो इस केस में आपको इस लाइन को बोलेंगे हम स्टॉक लाइन, और स्टॉक लाइन की जो फ्रीक्वेंसी है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से कम होगी। हमने इंसिडेंट लाइट का जो एग्जाम्पल लिया था वो ग्रीन कलर का दिया था और ये जो आपको लाइट देखने को मिली थी वो रेड कलर की देखने को मिली थी, जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से कम थी, तो उसको हम बोलेंगे स्टॉक्स लाइन। सेकंड केस में when nu dash is greater than nu naught then delta nu is positive, Raman spectrum is said to be consisting of anti Stokes lines. जब आपकी स्कैटर्ड रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी न्यू not से ज्यादा होगी तो उस केस में डिफरेंस पॉजिटिव हो जाएगा। उस केस में हम बोलेंगे कि आपको एंटी स्टॉक्स लाइन जो है वो देखने को मिलेंगी, जैसे कि आपको ये लाइन देखने को मिल रही थी, यहाँ पर न्यू डैश जो है वो न्यू not से ज्यादा था और इसको हम बोलते हैं एंटी स्टॉक लाइन, जो आपको मैंने पिछला एग्जांपल दिया था।
जब हमने ग्रीन लाइट फॉल करवाई थी किसी सैंपल के ऊपर तो आपको जो वॉयलेट कलर देखने को मिल रहा था उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ग्रीन कलर की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा थी, तो इस लाइन को हम बोलेंगे anti Stokes line. Third point में आप क्या लिखेंगे, when nu dash is equal to nu naught then delta nu is equal to 0, Raman spectrum is said to consist of Rayleigh line only. जब आपका न्यू डैश न्यू के नॉट के बराबर हो जाएगा तो डेल्टा न्यू यहाँ पर जीरो हो जाएगा, तो उस केस में आपको raman spectrum के अंदर रेली लाइन देखने को मिलेगी, जैसे कि आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। इस कॉम्पोनेंट की फ्रीक्वेंसी जो है न्यू डैश वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी न्यू not के बराबर है, जो कि ग्रीन कलर की इंसिडेंट लाइट थी, तो ये भी आपको ग्रीन कलर का देखने को मिलेगा और इसको हम बोलते हैं रेली स्कैटरिंग या फिर रेली लाइन। तो स्टूडेंट्स आपके बुक में raman effect के इंट्रोडक्शन में कोई भी डायग्राम नहीं बना हुआ, पर आप ये डायग्राम जरूर बना के आइए। अगर ये डायग्राम आप बनाएंगे तो एग्जामिनर के माइंड में आपका इंप्रेशन बहुत अच्छा बैठेगा और वो समझ जाएगा कि आपको इस टॉपिक की फुल नॉलेज है, वो डायग्राम देख के ही इंप्रेस हो जाएगा। और साथ के साथ आप ये raman spectrum भी ड्रॉ करके आइए। देखिए स्टूडेंट, इंटेंसिटी आपको लेनी है वाई एक्सिस पे और फ्रीक्वेंसी लेनी है आपको एक्स एक्सिस पे, तो आपको बीच में एक रेली लाइन देखने को मिलेगी जिसको हम सेंट्रल लाइन या मेन लाइन बोलते हैं, और इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के बराबर थी, तो ये भी ग्रीन कलर की आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो आप यहाँ पर ग्रीन मेंशन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स जो और raman रेली लाइन के इधर दोनों तरफ आपको raman लाइंस देखने को मिलेंगी और एक तरफ आपको वो लाइंस देखने को मिलेंगी जिनकी फ्रीक्वेंसी जो है इस फ्रीक्वेंसी से कम होगी, इस लाइन की फ्रीक्वेंसी से कम होगी, जिनको हम स्टॉक्स लाइंस बोलेंगे, तो ये रेड कलर की होंगी, तो ये आपको पोर्शन, ये लाइंस आपको रेड कलर की देखने को मिलेंगी। और दूसरी तरफ आपको जो है वो लाइंस देखने को मिलेंगी जिनकी फ्रीक्वेंसी जो है रेली लाइन की फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होगी, जैसे कि यहाँ पर आपको ब्लू या वायलेट कलर की लाइंस जो है वो देखने को मिलेंगी जिसकी frequency Rayleigh line green line से ज्यादा होगी। और एक बात और नोट कर रहे होंगे आप, इस raman spectrum के अंदर जो स्टोक्स लाइन की इंटेंसिटी है वो एंटी स्टोक्स लाइन से ज्यादा है। ये पीक जो है बड़े बड़े बनाने हैं आपको, स्टोक्स लाइन की इंटेंसिटी हमेशा जो है एंटी स्टोक्स लाइन की इंटेंसिटी से ज्यादा होनी है होती है। ये पीक्स आपको छोटे बनाने हैं और ये पीक्स जो है बड़े बनाने हैं, बट रेली लाइन वाला पीक आपको सबसे बड़ा बनाना है। तो स्टूडेंट्स इतना आप बनाएंगे, ये दो डायग्राम बनाएंगे, इतना इंट्रोडक्शन लिखाएंगे तो आपका raman effect का जो इंट्रोडक्शन पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये हमें ये चीजें क्यों देखने को मिल रही है, क्यों हमें जो स्कैटर लाइट की फ्रीक्वेंसी है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी से चेंज होती हुई नजर आ रही है, इन सब की एक्सप्लेनेशन है, क्लासिकल एक्सप्लेनेशन भी है, क्वांटम एक्सप्लेनेशन भी है, जो हम आने वाले raman effect के बाकी दोनों पार्ट्स में हम स्टडी करेंगे। सेकंड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे classical theory of Raman effect और उसके नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे quantum theory of Raman effect, तब आपका raman effect कंप्लीट होगा। तो स्टूडेंट्स आज ये था हमारा raman effect का इंट्रोडक्शन। I hope आपको raman effect जो है वो समझ आया होगा। मिलेंगे इसकी वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के साथ। Till then thank you so much.